नमस्कार दोस्तों इरे में आप सबका स्वागत है Samsung ने जो है वो अतना Samsung Pay एप लाँच किया हुआ है इस एप से हमें क्या-क्या सुविधा मिलने वाली है और इस एप से हमें क्या-क्या फायदे होंगे चलिए देखते हैं इस वीडियो में दोस्तों अगरे आपको ये वीडियो पसंद है तो प्लीज इसे लाइक कीजिए और अपने फ्रेंग्स के साथ ज़रूर शेर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत बुलिए दोस्तों Samsung पे जो ये एप लाँच हुआ है वो अभी Samsung के सारे फोन्स पे अविलेबल नहीं है ये अभी फिलाल सिर्फ कुछी फोन्स पे अविलेबल है जिनके नाम कुछ इस प्रकार है Samsung Galaxy Note 5, Samsung S7, Samsung S7 Edge, Samsung S6 Edge Plus Galaxy A7 2016, Galaxy A5 2016, Galaxy A7 2017 और Galaxy A5 2017 Samsung Gear S3 Smart Watch भी इस पिचर को सपोर्ट करेगा Samsung ने इस Samsung Pay एप के लिए काफी सारे पेमिन केक्विस और बैंक से टाइप कर लिया है जैसे की ICICI Bank, SBI Bank, HDFC Bank, Standard Chartered Bank, City Bank और American Express Samsung ने Mobile Wallet Paytm के साथ भी टाइप कर लिया है और कुछी समय में Access Bank की मदद से UPI सपोर्ट भी एड करेंगे Samsung Pay के Network Partners होगे American Express, Visa और Master Cards और Pine Labs जो है वो इनके Acceptance Partner होगे POS Machines के लिए दोस्तो POS Machines का Full Form है Point of Sale Machines अगर Security की बात करें तो यह एप जो है वो तीन तरह की Security प्रोवाइड करता है पहले तो Fingerprint Authentication, Payment Authorization के लिए दूसरा Card Tokenization, इसके बारे में मैं आगे बताऊंगा क्या है यह और तीसरा जो है वो Samsung का खुद का एक Security Feature है जिसका नाम है Knox दोस्तो अभी आप यह सोच रहोंगे हमारे पास इतने सारे Payments App है इतने सारे Payments Wallets है तो फिर यह Samsung Pay जो नया आया है इससे हमें क्या फाइदा होगा यह हमें क्या नई चीज दिखाएगा इसमें एकसर क्या नया है दोस्तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि Samsung Pay कोई Wallet नहीं है यह एक Multipocus Payment System है जो Samsung ने बनाया हुआ है दोस्तो अगर आप Samsung Pay यूज करते हो तो आपको आपके Cards लेके घूमने की जरुद नहीं पड़ेगी आपको बस आपके Cards के Numbers डानके सारे Cards Samsung Pay App में सेव करने होगे Samsung के मुताबिक Samsung Pay App आपके किसी भी Cards Numbers को सेव नहीं करता बनके वो Tokenization Technology यूज करके आपके Card के लिए Token Numbers create करता है और उसे सेव करता है तो आप इस Samsung Pay App को use कैसे करोगे अभी जब आप कभी Shopping के लिए जाओगे तो आपको बस आपके Samsung Pay App को चालो करना है फिर जिस Card से Payment करना है उस Card को Select करना है फिर POS मशीन के पास आपके Phone को लेके जाना है और जब वो मशीन और Phone में Detection हो जाएगा उसके बाद आपको Amount डालनी है Amount डालने के बाद जो भी Verification पिन आपको डालना पड़ता है वो डालके आपको पेमेंट करना है आपको यहाँ पे कोई भी आपका Card स्वाइब करने के ज़रूर नहीं पड़ेगी इस Wireless Payment के लिए Samsung App जो है वो NFC यानि की Near Field Communication और MST जिसका मतलब होता है Magnetic Secure Transmission यूज करते हैं दोस्तो इस वीडियो को लेकिए अगर आपके मंद में कोई भी सवाल हो तो प्लीज नीचे comment box में लिखिए और हमारे वीडियो को ऐसी देखते रहिए दन्यवाद